नमस्कार, जोहार आदाब, मैं हूं आपका आज़ाद और आप देख रहे हैं Johar News. जिसकी संभावनाएं जताई जा रही थी, जैसे कि गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे बार बार ट्वीट कर रहे थे और बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस थे, और आखिरकार जैसे सूत्रों से अभी खबर है, जैसे पता चल रहा है कि हेमंत सोरेन की जो सदस्यता वो रद्द कर दी गई है और राज्यपाल अभी दिल्ली में हैं। दो बजे तक वो झारखंड आएंगे, उसके बाद आगे की क्या दशा और दिशा होगी झारखंड की जो राजनीति का। और हमारे साथ पूर्व कृषि मंत्री और नाला विधानसभा के पूर्व विधायक भाजपा नेता सत्यानंद झा उर्फ बाटुल झा जी हैं। सर, जो संभावनाएं बताई जा रही थी लगभग लगभग वो संभावना लगता है अब साकार हो रही है। क्या कहना है इस घटना पर, पूरी घटना पर?
देखिए, कानून से ऊपर, संविधान से ऊपर कुछ बड़ा नहीं है। किसी भी राज्य का मुख्यमंत्री हो, चाहे मंत्री हो या किसी बड़े ओहदे पद पर कोई पदाधिकारी बैठे हो, संविधान का उल्लंघन करने का अधिकार किसी को नहीं है। माननीय हेमंत सोरेन जी ने संविधान का उल्लंघन किया है और उल्लंघन करते हुए उन्होंने लीज लिया है खदान का, अपने पत्नी के नाम से ज़मीन खरीदा है। तो जो नियम है कि मुख्यमंत्री अपने नाम से लीज नहीं ले सकता है, ये जानकारी भी होनी चाहिए, उनको सलाहकार को भी होनी चाहिए। तो सत्ता हो और इसका हम दुरुपयोग करें, ये छूट नहीं दिया गया संविधान में। ये छूट कहीं और किसी राज्य में और हमारे इस देश में नहीं है। ये यहाँ तक कि दूसरे देशों में भी संविधान के से खिलवाड़ करने का अधिकार नहीं है। इन्होंने संविधान के साथ खिलवाड़ किया है, अपने अधिकार का दुरुपयोग किया है और इस सरकार को जाना ही चाहिए था। सरकार चली गई, इस सरकार को अब बने रहने का हक नहीं है और जो भी होगा वो यही काम करेगा। इसलिए सरकार को तुरंत समाप्त करना चाहिए, राष्ट्रपति शासन लगाना चाहिए।
जिस तरह का अभी वर्तमान में जो प्रकरण वो भी चल रहा है, ईडी का लगातार जो छापा है पूरे झारखंड में, और जिस तरह के तमाम जो है मुख्यमंत्री के करीबी लोग हैं, कल भी देखें आप रांची में जो चीज़ घटनाएं घट रही है, आखिर जो उम्मीदें थी हेमंत सरकार के प्रति वो उम्मीद पर लगता है खरे नहीं उतर करके अपना पॉकेट कहीं ना कहीं वो भर रहे थे।
कहीं राज्य के हित में कोई निर्णय नहीं लिया, अपने हित में, अपने परिवार के हित में, अपने दलालों के हित में उन्होंने काम किया।
तो निश्चित रूप से हमें तो इस भोग करना ही पड़ेगा, हमें तो पछताना ही पड़ेगा। ईडी और सीबीआई जो कर रही है पूरे देश में, वो सही काम कर रही है। जनता का पैसा लूटा गया है, जनता का पैसा का जो लूट हुआ है वह सरकार के खजाने में जाना चाहिए और ईडी और सीबीआई सही काम कर रही है।
तो इससे अवैध माइनिंग का भी मामला भी चल रहा है, क्या लग रहा है कि उसकी सदस्यता तो जाएगी जाएगी, कितने साल तक उसको सस्पेंड किया जाएगा इस चुनाव?
देखिए, ये तो संविधान सम्मत है। अब संविधान के अंतर्गत जो नियम आता है, चुनाव आयोग का जो नियम है और न्यायालय एवं हमारे और सारे जो नियम बने हैं देश के अंदर संविधान सम्मत, उन नियम के आधार पर कार्रवाई होगी। लेकिन इतना तय है कि कार्रवाई होगी, सरकार चली जाएगी और ये सरकार नहीं रहेगी।
सांसद निशिकांत दुबे ने ट्वीट किया था कि बहुत जल्द दुमका और बरहेट दोनों में उपचुनाव होने जा रहा है। क्या दुमका में भी ऐसी कोई, जो दुमका के जो विधायक है बसंत सोरेन, उस पर भी कोई मामला है?
देखिए, मामला की जानकारी तो पूरी नहीं है, लेकिन जो हमको सुनने में आया है वह भी इस तरह के मामले में कहीं ना कहीं जुड़े हुए हैं। और जब जांच सीबीआई का और ईडी का आएगा तो निश्चित रूप से दूध का दूध और पानी का पानी होगा, और यदि वो जुड़े हैं तो उनकी भी सदस्यता जाएगी, ये तय है।
अच्छा, अगला मुख्यमंत्री के तौर पे किसे देख रहे हैं, क्या लग रहा है कि सदस्यता जाने के बाद अगला जो झारखंड के जो मुख्यमंत्री कौन होगा उनके परिवार में से?
देखिए, परिवार में से मुख्यमंत्री कौन होगा ये तो मैं बहुत नहीं बताना चाहता हूँ, लेकिन हमें जो संभावना लग रहा है कि हेमंत जी चाहेंगे कि उनकी पत्नी कल्पना जी मुख्यमंत्री बने, लेकिन अब झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक कितना ढो पाएंगे, उनके अच्छे अच्छे पढ़े लिखे और जानकार लोग झारखंड मुक्ति मोर्चा में हैं, लेकिन परिवारवाद की जो राजनीति चल रही है उसके आधार पर किसी भी योग्य व्यक्ति को कोई उम्मीद नहीं है, कोई चांस नहीं है कि उनको मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। हमें ऐसा विश्वास नहीं है। तो ये परिवारवाद की राजनीति योग्य लोगों को आगे बढ़ने नहीं देगी।
आप नाला विधानसभा से हैं, यहाँ चुनाव भी लड़ रहे हैं। वर्तमान में यहाँ के जो विधायक है, जो उम्मीदें थी उस उम्मीद पर यहाँ के विधायक वर्तमान में विधानसभा अध्यक्ष भी है। लग रहा है कि नाला का डेवलप हो पा रहा है जिसके अनुरूप उन्हें चुना गया।
ये नाला का डेवलप क्या होगा, नाला का दिनों दिन क्षति हो रहा है। अफसरशाही यहाँ पूरे ताम झाम के साथ अफसर काम कर रहे हैं, अपना पॉकेट भर रहे हैं। यहाँ गो तस्करी का मामला यहाँ चालू है। यहाँ से झारखंड से गाय जाती है पश्चिम बंगाल के लिए और पश्चिम बंगाल से बांग्लादेश जाता है कटने के लिए और कुंडहित के थाने के सामने से पार होता है। पुलिस देखती रहती है, पुलिस गायों को परख रहती है। अवैध लकड़ी की कटाई हो रही है। विधायक को कोई चिंता नहीं है। बिना परसेंटेज पीसी के प्रधानमंत्री आवास तक नहीं मिलता है। पहले पैसा दीजिए, पगड़ी दीजिए, एक शेड लीजिए तो दस हजार, शेड की कीमत दस हजार, मैंने उसका पहले। तो ये तो यहाँ का हाल है और सारा जिला प्रशासन चुप है, मौन। लगता है जिला प्रशासन को उच्च पदाधिकारियों को भी कहीं ना कहीं कोई लाभ हो रहा है, इसलिए वह भी चुप रहते हैं।
लेकिन अभी भी नाला में देखा जा रहा है कि तमाम जो मूलभूत सुविधा, सड़क की स्थिति बहुत दयनीय है, पानी की स्थिति बहुत दयनीय है और लगभग लगभग तमाम आदिवासी गांव घूमिएगा तो कहीं ना कहीं आपको वहाँ पर देखिए कुपोषण के लोग शिकार बहुत ज़्यादा हैं।
बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। मैं तो कल देख रहा था एक समाचार, और के एक समाचार भी मैं झारखंड का कि एक बच्चे को कुत्ते ने नोच लिया और जब अस्पताल गया तो उसकी सुई नहीं थी, सुई भी नहीं मिला, एम्बुलेंस नहीं मिला। कल के समाचार में दैनिक जागरण में निकला है, उसको एम्बुलेंस नहीं मिला और फिर जहां वह गया वहां भी सुई उस आदिवासी को खरीदना पड़ा। 108 कोई काम नहीं कर रहा है, ये अस्पताल में सुई नहीं है, ये आदिवासी है, आदिवासी जिसके लिए आदिवासी की बात कहकर, आदिवासी की हित चाह करके जो सरकार बनी थी, उस बच्चे को दर दर ठोकर खाना पड़ा और पैसा देना पड़ा गरीब आदिवासी को। कल क्या जागना, इसका अर्थ है कि जब आदिवासियों के साथ जिसके नाम पर वोट लिया, आदिवासी के नाम पर, उस आदिवासी को कहीं न्याय नहीं हो रहा, मिल रहा है।
लास्ट लाइन ये बताइए कि यदि सदस्यता चली जाती है हेमंत सोरेन की तो आप लोग का क्या स्टैंड रहेगा कि झारखंड में किस तरीके की राजनीति रहे?
मैं चाहता हूं कि झारखंड में राष्ट्रपति शासन लागू हो, चूँकि यहाँ जो भी होगा उनके चट्टे बट्टे, उनके निकट संबंधी और झारखंड मुक्ति मोर्चा के लोग जो हैं उनकी, उनका रंग नहीं बदलेगा, उनकी आदत नहीं बदलेगी। इसीलिए राष्ट्रपति शासन लगाया जाए और फिर से चुनाव कराया जाए।
तो ये हमारे साथ में थे पूर्व कृषि मंत्री और नाला विधानसभा के पूर्व विधायक भाजपा नेता सत्यानंद झा और सत्यानंद झा उर्फ बाटुल झा। और इनका कहना था कि वर्तमान में जो झारखंड की स्थिति बनी हुई है, अगर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सदस्यता चली जाती है तो जो भी उसके गद्दी में बैठेंगे तो वैसा ही परिस्थितियाँ झारखंड में कमोबेश बनी रहेगी। तो कहीं ना कहीं यहाँ राष्ट्रपति शासन लगाया जाए ताकि कुछ बेहतर हो सके। आप लोग तमाम तरह की खबरों के लिए बने रहिए Johar News के साथ। धन्यवाद।